Hello guys, welcome back the side Sanjiv Pandey. आप देख रहे हो EDUHAP और आज हम कंप्लीट स्टडी प्लान लाए हैं Jan और Feb मंथ के लिए। तो बेसिकली आपका एग्जाम 10 cbse वालों का एग्जाम ट्वेंटी सेवेंथ ऑफ Feb से शुरू हो रहा है, यानी almost end of the Feb से। तो आपके पास फिर भी ये दो महीना थोड़ा कम लेकिन बचता है ना। तो इसको आप अगर सही तरीके से यूटिलाइज करते हो, इफेक्टिवली एफिशिएंटली अगर यूटिलाइज करते हो, तब भी काफी ज्यादा डिफरेंस आ सकता है। तो आप एक्सपेक्ट कर सकते हो कि कभी मतलब मान लो कि एक दस परसेंट का डिफरेंस आ सकता है अगर इफेक्टिवली यूज किया। ओके, तो आइए शुरू करते हैं एज पर योर डिमांड। ठीक है, Jan और Feb दोनों मंथ का यहाँ पे मैं आपको प्लान बताने वाला हूँ फॉर ऑल दी सब्जेक्ट्स, कैसे आप आ, अपने दिनों को यूटिलाइज कर रहे होगे। तो बेसिकली पहले आपका ये cbse का के द्वारा दिया गया टाइम टेबल जो है आपके सामने है, जिसमें मेजर सब्जेक्ट्स मैंने यहाँ पर दिए हैं। और हाँ, जो डेज का गैप मैंने लिखा था, आपने बोला था सर ये डेज का गैप आपने एक एक दिन एक्स्ट्रा लिखा है। तो बेसिकली मैंने यहाँ पर जैसे अगर मान लो कि फोर्थ को एग्जाम है तो मैंने फोर्थ का डे काउंट किया था फॉर द नेक्स्ट स्टडी, इसके लिए यहाँ पर दस की जगह ग्यारह लिख दिया, यहाँ पर तीन की जगह दो की जगह एक की जगह दो लिख दिया, ऐसे सो ऑन लिखा हुआ है। तो आप समझ लेना एक एक दिन कम कर लेना उसमें, ठीक है, और उससे बहुत ज्यादा फर्क नहीं पड़ेगा। But still there is a gap जो कि आप देख सकते हो कि सोशल साइंस में आपको अच्छा खासा गैप मिल रहा है बोर्ड एग्जाम में, ठीक है, और फॉलोड बाय साइंस, और उसके बाद में फिर आपको मैथ जो कि एक एवरेज गैप है, एंड then uh, बाकी आपका दो लैंग्वेजेस, ठीक है। तो इसी के अकॉर्डिंग मैं आपको थोड़ा सा पहले एक अपर व्यू दे दूं कि भाई सोशल साइंस में अगर आपको अच्छा खासा रिवीजन गैप मिल रहा है तो यहां पर ज्यादातर बच्चे जो थोड़ा प्रोक्रास्टिनेट करते हैं, जो थोड़ा मस्ती वाले होते हैं, वो उन एग्जाम गैप्स को सही से यूटिलाइज नहीं कर पाते, ठीक है। ऐसा लगता है यार ठीक है ना दस दिन है, तो जैसे आपका उसके एक दिन पहले एक एग्जाम पहले वाला जब एग्जाम होगा तो उसमें आप थोड़ा सा सोचोगे यार अभी तो दस दिन है, ठीक है ना, कर लेंगे, एक दिन जाएगा वेस्ट हो जाएगा, अगला दिन वेस्ट हो जाएगा, ऐसे करते करते आपका वो गैप पता ही नहीं चलेगा कैसे कहाँ चला गया। उससे बेहतर होता कि एक दिन छुट्टी होता और आपका अगला एग्जाम होता। तो ये दिमाग में बिठा लो कि जब भी ऐसा गैप होगा तो उसको आप सही तरीके से यूज करने वाले और वहां पर आप इफेक्टिवली यूज कर पा रहे हो, तभी उस गैप का मतलब है, ठीक है। तो उसी हिसाब से मैं यहां पर कुछ चीजें बताऊंगा, ठीक है। जैसे आपका एसएसटी का दस दिन का अच्छा खासा गैप मिलने वाला है, जिसमें आप अगर मान लो कि भाई सोशल साइंस में चार सब्जेक्ट्स है, you have history, geography, civics, economics, आराम से कर पाओगे रिवीजन। मैं इसको मार्क कर लो, रिवीजन की बात कर रहा हूं, ठीक है। तो अभी आपको क्या करना है, अभी के टाइम पे, मतलब अगर मैं एग्जाम के गैप की बात ना करूं तो अभी आपको अपने चैप्टर्स तो कंप्लीट कर लेने हैं, चैप्टर्स कोई छोड़ना नहीं उस टाइम के लिए, चैप्टर्स आपको पढ़ के कंप्लीट कर लेने हैं, ठीक है। बेसिक लेवल पे आपको चैप्टर्स पढ़ लेना है अभी, ओके। पीवाईक्यूज देख लो, ठीक है, फॉर नाउ, और एटलीस्ट दो सैंपल पेपर्स लगा लेना इस मंथ में, इस जनवरी का जो महीना होगा उसमें दो सैंपल पेपर्स कर लेना, okay, at least. And then coming to साइंस की बात करें अगर हम, ठीक है, मैं यहाँ पर दो इसलिए लिख रहा हूँ बिकॉज वहां पर गैप होगा तो वहां पर भी आप सैंपल लगा सकते हो। साइंस की अगर हम बात करें तो भाई चार दिन का गैप है, जो कि ठीक ठाक गैप है। Physics, chemistry, biology, you can do it very properly there, ठीक है। बट रिविजन अगेन आपको चैप्टर्स अभी कंप्लीट कर लेने हैं, लैब मैनुअल भी पढ़ के रख लेना, उसमें से भी काफी चीजें जो एमसीक्यू या कुछ क्वेश्चन जो है वो बन जाते हैं, तो वो भी एक बार गो थ्रू करना जरूरी है, ठीक है, as per the syllabus and जो भी कट डाउन हुआ उसके हिसाब से, ठीक है। और जिनको अभी तक डाउट है कि सर क्या डिलीटेड है क्या नहीं डिलीटेड है, तो उसके लिए मैंने अभी रिसेंट में भी वीडियो बनाया था, तो गो एंड चेक, ठीक है। डिलीटेड सिलेबस सब्जेक्ट वाइज डालते जाओ, EDUHAP लगाते जाओ, यू will get that, ठीक है, ऑन यूट्यूब। ओके, तीन से चार सैंपल पेपर अभी करने बड़े जरूरी हैं, एटलीस्ट लिख रहा हूं मैं, उसके बाद मैं अगले वाले में मैं प्लान के साथ बताऊंगा, तो उसमें आपका आप एवरेज में देख सकते हो कितना कर सकते हो, बट मिनिमम आपको इतने करने हैं। मैथ की बात करें तो तीन दिन आ, का गैप है, ठीक है, which is I think fair enough, और मैं यहाँ पर मतलब अच्छा खासा गैप आप इसको कह सकते हो, है ना। कंप्लीट योर चैप्टर्स, पीवाईक्यूज को आप प्रॉपरली uh, कर पाओ, कर सकते हो अभी के लिए, ठीक है। चैप्टर्स कंप्लीट करना है, पीवाईक्यू कर लो, और छह सैंपल पेपर, मतलब मैथ है ना, तो जितना आप अगर छह सैंपल नहीं है आपके पास तो पांच है, चार है तो वो करो, प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन का पेपर कर लो एक दो, ठीक है, तो विल बी काफी हद तक आपका ये मेजर सब्जेक्ट जो है होता रहेगा। अब आते हैं हम वो दो महीने जो ये जनवरी चल रहा है और जो फरवरी आने वाला है, है ना। सर्दियां होती हैं सर, जल्दी सवेरे उठने को नहीं होता, रात में मतलब ठंड लगती है, कैसे पढ़े कैसे पढ़े। टाइम अब देखो, टाइम मैं नहीं बताऊंगा कि आप दो घंटा पढ़ो कि तीन घंटा पढ़ो कि चार घंटा पढ़ो कि पांच घंटा पढ़ो, वो आपके ऊपर होगा। अब क्या करना है वो मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। टाइम हमने कई बार डिस्कस किया है टाइम के बारे में, ओके। आप स्टडी को एक बार में मेजर चंक में मत करो, उसको छोटे छोटे पार्ट्स में डिवाइड कर दो, एक दिन को चार ब्लॉक्स में डिवाइड कर दो, है ना, दो दो घंटे के स्लॉट में डिवाइड कर दो, बिकम्स इजी, ओके। तो उस तरीके से आप कर सकते हो। फिलहाल मैं अगर मैं बात करूं जनवरी मंथ की, एक बहुत ही सिंपल, क्योंकि टाइम टेबल आपको आपके ही हिसाब से करना है, आप कौन से डे में क्या करना चाहते हो आपके ऊपर है, लेकिन आप ऐसे एक बहुत ही सिंपल वे में अगर मैं डिस्क्राइब करना चाहूं तो भाई अभी जो समय है उसमें ज्यादा से ज्यादा आपको प्रैक्टिस करनी है। डिफिकल्ट टॉपिक्स थोड़े हैं तो ठीक है वो पढ़ लोगे, पर मैक्सिमम आपको प्रैक्टिस करनी है, ठीक है। उसी हिसाब से मैंने बनाया है। अब देख सकते हो मंडे को मैंने यहां पर रखा हुआ है दो, दो प्रीवियस ईयर पेपर्स, ठीक है। अब ये दो क्या हो सकता है, मैथ साइंस भी हो सकता है, साइंस एसएसटी भी कर सकते हो, मैथ एसएसटी भी कर सकते हो, कोई भी दो कॉम्बिनेशन में करो, ठीक है। तो एक मान लो मैथ का कर लिया, एक साइंस का कर लिया, ठीक है। मंडे के दिन प्रीवियस ईयर का पेपर कर लिया। प्रीवियस ईयर में प्रीवियस आप उल्टा करना, मतलब जैसे 2021, 2020 है ना, 2019, ये आप करते जाओगे इस फ्लो में, ठीक है।
और आ, तुम बोलोगे सर इसमें एक में तो होगा हाफ सिलेबस रहेगा, किसी में हाफ पैटर्न रहेगा। मैं बोल रहा हूँ प्रीवियस ईयर क्वेश्चन इसलिए करना है, इससे आपको थोड़ा आइडिया लगता है कि हाँ भाई बोर्ड जो है या cbse जो है वो क्या लेवल पे क्वेश्चन पूछता है। हालांकि कॉम्पिटेंसी लेवल इस बार काफी मतलब अच्छा ऐड किया गया है, बट स्टिल आपको ये करने से काफी एक, एक, स्टैंडर्डाइजेशन आपको आ जाती है, राइट। तो यहाँ पर अगेन मैंने बोला है कि भाई ये आप वैसे करना कि you have the complete idea of deleted syllabus. तो जब आप प्रीवियस ईयर पेपर कर रहे होगे तो आपको पता होना चाहिए कि क्या डिलीटेड है। भाई मालूम पड़ा पीरियोडिक क्लासिफिकेशन क्वेश्चन लगाए जा रहे हो, ठीक है, तो मतलब आपको पता होना चाहिए क्या डिलीटेड है, उसके हिसाब से आप करते जाओ, ओके। और उसका एक अच्छा आइडिया आपके पास होना चाहिए, नहीं है तो वीडियो देख लेना। इसके बाद ट्यूसडे की बात करें तो भाई ट्यूसडे को मैं क्या कर रहा हूँ, मैं उसको लैंग्वेज डे घोषित कर दूंगा, जिस दिन जिसमें मैं इंग्लिश के साथ साथ हिंदी या संस्कृत या जो भी आपका लैंग्वेज होगा, तो आप अपने पेंडिंग चैप्टर्स को सही से कर रहे होगे, ठीक है। बहुत जरूरी होता है कि भाई चैप्टर्स का आपको इन डेप्थ नॉलेज हो, तो आप डीप एनसीईआरटी जो है करना जरूरी होता है, तो वो कर सकते हो जो भी पेंडिंग चैप्टर्स आपके होंगे। और अगर हो चुके हैं, बस आपको एक ओवरव्यू लेना है तो भाई क्विक वीडियोस भी हैं जो आप देख सकते हो, ठीक है ना। यूट्यूब पे दुनिया भर के वीडियोस है, जो शॉर्ट वीडियोस होते हैं, चैप्टर की समरीज होती है, तो उससे एक बेसिक आइडिया लगते रहता है, एक रिकॉल होता रहता है स्टोरी, है ना। इसके बाद एक सैंपल पेपर करते रहना। तो जैसे मान लो कि इस ट्यूसडे आपने इंग्लिश किया, अगले ट्यूसडे आपने हिंदी कर लिया या संस्कृत कर लिया, लेटेस्ट सैंपल पर, नॉट दी लास्ट या उसके पहले का सैंपल नहीं करना, ओके। और फर्स्ट लैंग्वेज को फर्स्ट हाफ में रखो, मतलब तीन बजे से पहले, दोपहर के तीन बजे से पहले आप फर्स्ट लैंग्वेज कर लो, इंग्लिश कर लो मान लो, और उसके बाद लैंग्वेज टू कर लो, हिंदी या संस्कृत या कोई और लैंग्वेज, या फिर उल्टा भी कर सकते हो, ठीक है। तो ऐसे अपने ट्यूसडे को डिवाइड कर सकते हो। Coming to Wednesday, Thursday, Friday, तो वेंसडे, थर्सडे, फ्राइडे को देखो कैसे रखा अपन ने, ये तीन दिन जो है, वेंसडे को फुल एसएसटी दिया है मैंने, थर्सडे को फुल साइंस दिया है और फ्राइडे को फुल मैथ दिया हुआ है, ठीक है। अब ये full SST, full science, full math में आप क्या क्या कर सकते हो, तो वाया वीडियो आप कॉन्सेप्ट्स को, जैसे एसएसटी और साइंस हो गया, उसके चैप्टर्स को वन शॉट वीडियोस आप देख सकते हो, राइट। प्रैक्टिस क्वेश्चंस आप जो है कर सकते हो, लेटेस्ट क्वेश्चंस आपका क्वेश्चन बैंक या कुछ ऐसा है तो आप वो कर सकते हो, राइट। या अच्छे कोई बुक्स हैं जिसके थ्रू आप अगर मान लो आर डी आर एस किससे भी कर रहे हो, ठीक है, एनसीईआरटी से आप मान लो ऑल्टरनेट क्वेश्चंस लगाते जा रहे हो, तो प्रैक्टिस करना जरूरी है इसके अंदर, राइट। इसके बाद कुछ टेक्स्ट बुक का रैपिड रीडिंग या rapid revision through text book, अगर आपने सोशल साइंस में अगर आपने हाईलाइटर से या पेंसिल से अंडरलाइन करके रखा है वो टॉपिक्स को फटाफट पढ़ते जाओ, ठीक है। आपने वहां पर मार्किंग की होगी उसको पढ़ते जाओ, ठीक है। और प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस जो है, कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस अगर आपको दिखते जाते तो उसको आप लगाते जाओ, right. Chapter wise previous year question आप आ, कर सकते हो। And then coming to question bank, तो क्वेश्चन बैंक मतलब अगेन का क्वेश्चन बैंक हो या जो मैंने बताया कि कोई भी इंपॉर्टेंट बुक आपके पास, कोई भी रेफरेंस बुक है जिसके जिसके थ्रू आप लेटेस्ट टाइप के क्वेश्चन कर सकते हो, तो काफी है, ठीक है।
अब यहाँ पर बहुत जरूरी होता है कि भाई मतलब सिर्फ जैसे एसएसटी डे रखा है मैंने, तो एसएसटी डे में आप एक घंटे का, मतलब सिर्फ एक ही सब्जेक्ट कर रहे हो तो शायद वो बोरियत होने लगे, तो एक घंटे का मैथ्स प्रैक्टिस, ठीक है, कोई भी एक चैप्टर को आपको कर लेना है। मान लो ट्रिग्नोमेट्री पकड़ा दो, ट्रिग्नोमेट्री का आपने टिक कर लिया, कोई भी एक्सरसाइज, मतलब जितने भी एक्सरसाइज उसमें से कुछ कुछ क्वेश्चंस टिक कर लिए और आपने अच्छा खासा उसको एक घंटे में आपने कर लिया, ठीक है। ऐसे ही अगला वाला दिन में भी, जैसे साइंस वाले दिन में भी आपको मैथ्स का एक घंटे का प्रैक्टिस रखना है एक चैप्टर का, और फ्राइडे को आपको तो ऑलरेडी मैथ्स दिया ही है, फुल डे मैथ्स रखा है, पर उसमें भी आप एक घंटा लैंग्वेज के लिए, चाहे वो इंग्लिश हो, हिंदी हो, संस्कृत हो, जो भी लैंग्वेज हो, वहां पर ग्रामर और राइटिंग, राइटिंग के फॉर्मेट्स देखे जा सकते हैं, ग्रामर की प्रैक्टिस की जा सकती है, ठीक है। तो वो सब एज पर लेटेस्ट जो पैटर्न है उसके हिसाब से आप प्रैक्टिस करते जाओ, बहुत जरूरी है, ठीक है बेटा। अगला है कि भाई सैटरडे संडे बचता है, तो मैंने संडे को ऐसे रखा है कि संडे को आप कुछ मत करो, सिर्फ दो लेटेस्ट सैंपल पेपर सॉल्व करो, ठीक है। दो सैंपल पेपर आप संडे को सॉल्व करोगे, तो इसमें चाहे आप वही कॉम्बिनेशन जैसे मैंने बताया कि मैथ प्लस साइंस कर लो, एक मैथ सुबह कर लिया, साइंस को शाम को कर लिया, ठीक है, या साइंस एसएसटी या मैथ एसएसटी, ये कॉम्बो लगा सकते हो। और सैटरडे को उसी की प्रॉपरली प्रिपरेशन करनी है, ठीक है, बहुत ही सीरियस वे में प्रिपरेशन करनी है, मान लो अपने बोर्ड एग्जाम की तरह, और वहां पर आपने वो एग्जाम दिया, ठीक है। तो ये बहुत जरूरी होगा कि भाई जनवरी को आप इस तरीके से प्रैक्टिस और रिवीजन के लिए, ठीक है, इसमें ज्यादातर तो प्रैक्टिस ही है, उसके लिए आप यूटिलाइज कर रहे होगे। डेज आपको अपने हिसाब से आप प्लान कर सकते हो, कोई दिक्कत की बात नहीं है। अगर आपके स्कूल में प्री बोर्ड चल रहा है तो उसके हिसाब से आप थोड़ा सा इसमें एडजस्टमेंट कर सकते हो, चेंजेस कर सकते हो, नॉट एन इशू, बट जरूरी है कि इसको इस तरीके से करा जाए, ठीक है। अगर आपको नहीं पता तो हमारा, हमने एक मतलब ऑल इंडिया लेवल पे class 10 के लिए आ, हमने प्री बोर्ड अनाउंस किया हुआ है, ठीक है। तो it is EduHap offline, all India offline test जो है वो आपका होने वाला होगा, तो जो कि जनवरी महीने में ही है, जिसकी डिटेल आपको मैं जल्द ही देने वाला हूं। मैंने पहले भी बताया, बट डेट वाइज मैं आपको देने वाला हूं। तो उसमें आप जाके ऐप पर जाके चेक कर सकते हो, उसके बारे में डिटेल ले सकते हो। उसमें आपको ऑल इंडिया लेवल पे टेस्ट होगा एंड उसकी रैंक पता आपको पता लगेगी। तो फेब 10 तारीख के आसपास में वो उसकी रैंक आपको अनाउंस हो जाएगी, तो वो आप दे सकते हो, जिसमें आपको अपना पोजीशन या आप मतलब बोलते हैं ना ऑल इंडिया लेवल पे या कॉम्पिटेंसी लेवल पे आप वो टेस्ट देके, एग्जाम देके आपको पता लग जाएगा कि हाँ भाई मैं कहाँ पे हूँ। फेब में आप उस हिसाब से अपनी तैयारी को थोड़ा सा मॉडिफाई कर सकते हो, ठीक है। तो वो जरूर से चेक कर लेना एक बार। एंड कमिंग टू फेब का महीना, तो जो हमारा फरवरी का महीना है वो किस तरीके से बीतना चाहिए।
तो जैसे कि आपको बताया कि पहला एग्जाम इंग्लिश है, तो इंग्लिश का के लिए तो आप ऑब्वियसली 27 को है, तो आप एक, एक 21 से लेके 26 तक आराम से आप प्रैक्टिस कर लोगे। तो उसी हिसाब से हमने फेब महीने को डिवाइड किया हुआ है कि भाई फर्स्ट फेब से लेके सेवेंथ फेब जो होगा ये आपका मेजरली आप एसएसटी और इंग्लिश कर रहे होगे कुछ हद तक, ठीक है। तो this will be for SST English. देखो ये दोनों वो सब्जेक्ट है जिसके पास, जिसके लिए आपके पास भरपूर टाइम है। इंग्लिश भी पहला एग्जाम है तो टाइम ही टाइम है, और एसएसटी के लिए आपको 10 दिन मिल रहे हैं। तो बेसिकली ये जो पहला हफ्ता होगा फेब का, ये आपका रिवीजन का कर रहे हो उन सब्जेक्ट्स का जिनके लिए आपके पास टाइम है, ठीक है। तो यहां पर आप चैप्टर की समरी वीडियोस देख सकते हो, full one shot summary videos देख सकते हो आप, ठीक है। एसएसटी की बात करें तो एसएसटी का जो समरी वीडियो है मेरा भी है और शुभम सर का भी है, जो आप देख सकते हो, ठीक है। मेरा थोड़ा शॉर्ट वर्जन वाला है, okay. And then coming to rapid mind maps जो है वो भी हमने हमारे ऐप पर आपको, एडू ऐप के ऐप पर आपको फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएंगे, तो आप वो जाके फ्री स्टडी मटेरियल में चेक कर सकते हो, ठीक है। तो ये बहुत uh, मतलब हेल्पफुल होता है एसएसटी की अगर हम खासकर बात करें, ठीक है। इसके अलावा go through important sections from your NCERT, जैसा कि मैंने बताया था वहां पर, ठीक है। प्रैक्टिस करो ग्रामर की, अनसीन पैसेज की, ठीक है, राइटिंग फॉर्मेट्स की, ओके। एंड चार सैंपल पेपर्स जिसमें से दो एसएसटी और दो इंग्लिश के आप कर रहे होगे, ठीक है। अगर हम बात करें eighth to thirteenth of your this eighth से लेके थर्टीन वाले में, तो आप यहां पर साइंस का पूरा रिवीजन आप यहां पर करोगे, साइंस और, और एक, हाँ ठीक है। तो साइंस में आपको जो फटाफट वीडियोस है, आई थिंक काफी लोगों ने ऑलरेडी उसको फॉलो करना शुरू कर दिया है, अगर नहीं देखा है तो वो आप यहाँ पर इस वीक में आप ये देखोगे, ठीक है, साइंस वाली वीक में। और इसके अलावा टॉपिक वाइज वीडियोस भी जहां पर भी आपको चाहिए कि भाई मेरे को इलेक्ट्रॉन डॉट स्ट्रक्चर या मुझे आईयूपीएसी देखना है, तो उसके लिए पर्टिकुलरली आप वो डाल के यूट्यूब पे टॉपिक डाल के और वैसे भी आप सर्च करके इसको देख सकते हो, ठीक है। And along with that PYQs करना चैप्टर वाइज वो भी काफी हेल्पफुल होगा। लैब मैनुअल और प्रीवियस दो ईयर के पेपर्स ये आप अगर करोगे तो काफी फ्रूटफुल रहेगा, ठीक है, साइंस वीक में। और ऑल डिफिकल्ट टॉपिक्स, ठीक है, जैसा कि हमने वहां पर उसको ऑलरेडी इंक्लूड कर लिया। और तीन सैंपल पेपर्स यहां पर आप कर सकते हो लेटेस्ट वाले, ठीक है। कमिंग बैक टू जो second half of the month होगा, यानी फोर्टीन टू ट्वेंटी आपका मैथ और लैंग्वेज टू हिंदी या संस्कृत, और ट्वेंटी फर्स्ट टू ट्वेंटी सिक्स ये आपका, क्योंकि ट्वेंटी सेवन को इंग्लिश है तो आप यहाँ पर इंग्लिश का ऑब्वियसली रिवीजन कर रहे होगे, ठीक है, जिसमें चैप्टर की समरी वीडियोस, ठीक है, difficult topics, go through the various format of writing section, ठीक है, ग्रामर की प्रैक्टिस, अनसीन पैसेज की प्रैक्टिस, ठीक है, दो सैंपल पेपर जो मैंने वहां बताया वो सेम चीज यहाँ पर रिपीट हो रही होगी, ओके। और फोर्टीन टू ट्वेंटी में आपका मैथ और हिंदी है, तो यहाँ पर भी ऑब्वियसली आप प्रैक्टिस ऑफ फ्रॉम, ठीक है, जो आर एस अग्रवाल से या आर डी शर्मा से अगर आपने क्वेश्चन मार्क किए हैं या टेक्स्ट बुक से या एग्जाम्पलर वाली बुक से, वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है, ये मैं मिस कर रहा हूं यहाँ पर, एग्जाम्पलर वाली बुक से भी आप यहाँ पर प्रैक्टिस कर रहे होगे, ठीक है, मैं यहाँ पर लिख देता हूं, डोंट मिस दिस, ठीक है। इवन साइंस में भी आपको एग्जाम्पलर वाली बुक अगर प्रैक्टिस कर रहे हो तो बहुत बहुत हेल्प मिलेगी, ओके। एनसीईआरटी की, जैसे एनसीईआरटी की आपकी टेक्स्ट बुक होती है, वैसे एनसीईआरटी की एग्जाम्पलर बुक होती है। मैथ साइंस में काफी ज्यादा ये आपको दोनों सब्जेक्ट में हेल्प करेगी, ठीक है। तो अगर कहीं पे डिफिकल्टी आ रही है मैथ में भी तो you have all the rajiv sir ने बनाई है, सारे चैप्टर का चैप्टर वाइज वीडियोज है, तो टॉपिक आप जिस एक्सरसाइज में आपको देखना है वो देख सकते हो, ठीक है। अगर हम बात करें अगेन लैंग्वेज की तो वहां पर डिफिकल्ट वर्ड, ठीक है, textual Q and A's, question answer जो होते हैं टेक्स्ट बुक के, ठीक है, go through various format of writing section, ठीक है, प्रैक्टिस ग्रामर क्वेश्चन, सेम मतलब जो आपका हिंदी में होगा उस हिसाब से, और सैंपल पेपर्स आप कर रहे होगे। मैथ की अगर बात करें तो भाई टेक्स्ट बुक के जो कुछ एकदम जो ऑड टाइप के क्वेश्चंस होते हैं वो मार्क करके करते जाओ आप, और एग्जाम्पलर, ठीक है। मैं अपना तरीका बताता हूँ मैथ में कि मैं कैसे रिवाइज कर रहा होता था। तो अगर कम टाइम है और ज्यादा रिवाइज करना है तो, और हर बार सेम चीज तो हम नहीं कर सकते, तो मैं क्या करता था, डिसाइड करता था कि आज मैं ट्रिग्नोमेट्री के सिर्फ ऑड नंबर वाले क्वेश्चंस करूंगा, यानी one, question number one, question number three, question number five, ऐसे ऑल्टरनेट। और अगली बार जब मैं बैठूंगा तो इवन नंबर वाले क्वेश्चन करूंगा। तो इससे मेरा सारा प्रैक्टिस हो रहा है, सारा रिवीजन हो रहा है। तो ये आप टेक्स्ट बुक के लिए, एनसीईआरटी के लिए, या जो भी रिव्यू बुक आप फॉलो कर रहे हो उसके हिसाब से आप कर सकते हो, ठीक है। तो ये रहा कुछ हमारा जैन और फेब का जो प्रिपरेशन होना चाहिए उस हिसाब से हमने आपको बताया। इसके अलावा जो गैप वाली चीज होगी वो तो अपन उस टाइम पे कर रहे होंगे, आ, उसके बारे में डिस्कशन, ठीक है। आप नीचे कमेंट करके बताइए कि आप इस दो मंथ को कैसे यूटिलाइज करने का सोच रहे थे और इसमें से आपको कौन सा वाला चीज है जो आप आ, लग रहा है कि यार this will be very helpful, ठीक है। तो कमेंट करके बताइए और इंतजार रहेगा आपके कमेंट का। एंड यस, नेक्स्ट टॉपिक कौन सी चाहिए आपको, अगला वीडियो किस चीज का चाहिए कमेंट करके बताना। बाकी टॉपिक्स जो है हमारे लाइव सेशन जो है वो जल्दी ही शुरू होने वाले हैं, तो भाई आप लोग कितने एक्साइटेड हो बताओ भाई, कितनी जरूरत है उसकी, ठीक है। इसी के साथ अलविदा लेते हैं, मिलते हैं अगली वीडियो में। Till then bye bye and all the best, bye guys.